नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ASHOK GOYAL और आप देख रहे हैं NEWMOBILETECHNICALSOLUTION YouTube channel. तो दोस्तों, आजकल आपने देखा हो कि ओप्पो रियलमी के अंदर ज़्यादातर एम टी के सेटों के अंदर ये दिक्कत बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। जैसे हम एस पी टूल से कुछ गड़बड़ करते हैं, कुछ करने की कोशिश करते हैं तो हमारे सामने कुछ ये एरर सामने आ जाता है। उसके बाद में हम उसको चाहे फ्लैश कर लो चाहे कुछ भी कर लो, लेकिन उसका कोई समाधान नहीं हो पाता है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, सब इसका मैं ट्रिक योर अनलॉक टूल के द्वारा बताऊँगा दोस्तों। तो अगर किसी बाइक पास में अनलॉक टूल नहीं है तो आप मेरे से बाई कर सकते हो। तो इसके लिए हमें क्या प्रोसेस करने का, जिस मोबाइल के अंदर, जैसे मेरा ओप्पो का ए इकतीस मोबाइल है, इस मोबाइल के अंदर ये दिक्कत आ रखा है, तो इसका हम क्या करेंगे, एक सेम ओप्पो ए इकतीस मोबाइल लेना है, उसके हमें फाइल रीड करना है। वो कैसे फाइल रीड करना है वो मैं सब बात इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ दोस्तों। लेकिन अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल का आइकन बना है इसे दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों आपका टाइम ना ख़राब किए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले तो हमें मीडिया टेक पे क्लिक करना है। मीडिया टेक पे क्लिक करने के बाद में आपको तीन ऑप्शन शो हो जाएंगे, फ्लैश, मेटा और एम टी के यूनिवर्सल। ये हमारे तीन ऑप्शन शो होंगे, ये आप देख पा रहे हो। उसके बाद में हमें बूट डिवाइस पे क्लिक करना है, लेकिन बूट डिवाइस से पहले हमें यहाँ पे जो नीचे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जनरिक और स्पेशल पे, हमें जनरिक पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में हमें बूट डिवाइस पे क्लिक करेंगे और जो हमारा ओके मोबाइल है जिसकी हमें फ़ाइल रीड करनी है, उस फाइल को हमें कनेक्ट, मोबाइल को हमें कनेक्ट करना है। जिसमें मोबाइल को स्विच ऑफ करके और मोबाइल का प्लस माइनस दबाए रखेंगे और डाटा केबल लगाएंगे तो हमारी बूट इन्फो ले लेगा मोबाइल ये। दोस्तों ये ट्रिक ओनली अनलॉक टूल से एम टी के मोबाइल के लिए वर्क करेगा दोस्तों। आप देख पा रहे हो हमें हमारी बूट डिवाइस की इन्फो आ गई है। अब ये हमारे सारे पार्टीशन इसके अंदर शो हो गए हैं, लेकिन अब हमें यहाँ पे देखना है ओप्पो कस्टम फाइल, उस फाइल को हमें रीड करना है। ये सारे पार्टीशन है, इसके अंदर हमें एक ओप्पो कस्टम फाइल मिलेगा। ये आप देख पा रहे हो यहाँ पे ओप्पो कस्टम फाइल है, इसको हम राइट क्लिक करेंगे और रीड ओप्पो कस्टम पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे ये पैथ मांगेगा हमें कहाँ पे सेव करनी है, तो हम यहाँ पे फोल्डर बना देंगे, जैसे ओप्पो इकतीस है कस्टम फाइल के नाम से हम फोल्डर बना देंगे। यहाँ पे मैं यहाँ पे एक फोल्डर बना लेता हूँ और कोई भाई मेरे से ऑनलाइन काम करवाना चाहता है तो मेरे कॉन्टैक्ट कर सकता है। मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों, वहाँ से आप ओनली आप व्हाट्सअप मैसेज करिए। मैंने फोल्डर बना लिया है, ओके करेंगे। ओप्पो ए इकतीस दो हज़ार पंद्रह सी पी एच है इसका।
हम यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। सॉरी, हमारी डाटा केबल हिल गई है। यहाँ पे मोबाइल डिस्कनेक्ट नहीं होना चाहिए। हम दोबारा बूट डिवाइस की इन्फो लेंगे, उसी प्रकार से करना है दोस्तों। हम बूट डिवाइस की इन्फो लेंगे और इन्फो लेने के बाद में दोस्तों हम वही ओप्पो कस्टम फाइल को यहाँ पे रीड कर देंगे। ये हमारी इन्फो आ गई है और वही हम ओप्पो कस्टम फाइल को यहाँ पे रीड कर लेंगे। और दोस्तों मैं एक बात और बता दूं दोस्तों, वो फाइल सेम मोबाइल की होनी चाहिए। जैसे सी पी एस 2015 है तो हमें रीड भी सी पी एस 2015 की करना है। ये हम यहाँ पे सेव कर देंगे। ये हमारी फाइल सेव हो गई है। ओनली वन के बी की फाइल होती है ये। मैं आपको साइज़ दिखा देता हूँ एक बार। आप देख पा रहे हो ये हमारी फाइल सेव हो गई है। इसको हमें राइट कैसे करना है, अनलॉक टूल पे दोबारा जाना है हमको और जिस मोबाइल के अंदर हमारी प्रॉब्लम है, जो सेम मोबाइल है हमारा ओप्पो इकतीस, उसी के में, में हमें दोबारा इसको बूट डिवाइस की इन्फो लेना है दोस्तों। पहले हम बूट डिवाइस की इन्फो लेंगे। इन्फो लेने के बाद में हम वहीं पे जाएंगे, ओप्पो कस्टम फाइल को देखेंगे। यहाँ पे यहाँ से हम राइट इमेज पे जाएंगे और ये ओप्पो कस्टम फाइल हमने दूसरे फ़ोन ओके फ़ोन से रीड की थी, इसको हम यहाँ पे राइट कर देंगे, जिससे दोस्तों ये हमारा एरर फिक्स हो जाएगा। मैं यहाँ पे रीड नहीं करने, राइट नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मेरा फ़ोन ओके है। ये वीडियो मैंने दोस्तों आपको स्पेशल दिखाने के लिए बनाई है दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो कैसे लगी आप मेरे कमेंट कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर।